दोस्तो इंडियन स्पेस रिसर्च और्गानेजिजेशन की मंगल्यान प्रोज़ेकट को कल 7 years हो गये है 24 सेपटेंबर 2021 को 7 years कंप्लीट हो जाते है मंगल्यान मिशन की दोस्तो मंगल्यान मिशन को सेपटेंबर 24 2014 में लांच किया गया था आज के इस वीडियो में हम इसी के वारे में थोड़ असा जानकारी जानेंगे चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं मेरा नामे आदर्श आप देख रहे हैं एडिटेक दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि मंगल्यान मिशन को मॉम मिशन से भी जाना जाता है इसका मतलब यह है कि मार्स ओर्विटर मिशन मार्स ओर्विटर मिशन को सक्सेस्फुली ओर्विट के अंदर इंसर्ट किया गया था 24 सेप्टेंबर 2014 को दोस्तों दोस्तों पहले plan ये था कि इस mission को केवल और केवल 6 महीने के लिए चलाना है, 6 months के लिए चलाना है, लेकिन ये plan चेंज हो गया और 24 September 2021 को complete कर लेता है 7 years ये mission दोस्तों मंगल्यान. दोस्तों बहुत सारे reports के अनुसार ये मालूम होता है कि जो मंगल्यान का जो health है वो ठीक ठाक है, उतनी भेतरिन condition नहीं है जो पहले था दोस्तों, क्योंकि 7 years और और बिट में आलरी रह चुका है. दोस्तों बहुत सारे reports के अनुसार ये भी मालूम हो जाता है कि मंगल्यान के पास अभी भी एक साल के लिए और बिट में रहने का ताकत शमता है दोस्तों. दोस्तों मंगल्यान कंप्लिट कर चुका है 3 Martian years तो अब Martian year क्या होता है दोस्तों एक Martian year होता है 687 days मतलब 3 Martian years इदर हो जाते हैं 2061 days दोस्तों मंगल्यान कंप्लिट कर चुका है approximately 2061 days दोस्तों ये रहा थोड़ी सी जानकारी थोड़ी सी अपडेट मंगल्यान के बारे में अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को like ज़रू करिया और आपके family members के साथ आपके दोस्तों के साथ इस video को share ज़रू कीजिए दोस्तों channel के उपर नहे हैं तो सबस्क्राइब करके bell icon को ज़रू दबा लिजिए ऐसे ही interesting और latest साइन साइन टेकनोलोजीकल वीडियोस देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जय हिंद वंदे मातरम